हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोज है सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए, आप चाहो तो उनको कवर कर सकते हो। And FREE Stock Market Classes के ऊपर भी एक एक्स्ट्रा वीडियो आ चुका है, जरूर इसको देख लेना। मार्केट जो गिरा है तो इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आप लोगों के सामने रखे, इसको मिस मत करना। लिंक इस वीडियो का भी ऊपर आई बटन पे मिल जाएगा। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। सर दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले, देखिए हर किसी को यहाँ पे पता है कि बाजार में अच्छी खासी गिरावट तो ज़रूर देखने को मिली है। एंड गिरावट के पीछे का रीज़न भी हर किसी को यहाँ पे पता ही है, वो है कोविड। अगर आप सिर्फ गूगल भी करके देखोगे तो कोविड से रिलेटेड अलग-अलग अपडेट सामने यहाँ पे निकल कर आ रहे हैं। एंड ये सारी चीज़ें चाइना से ही हम लोग को शुरुआत होती हुई देखने को मिली थी एंड वापस चाइना से रिलेटेड ही गड़बड़ फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो डेफिनेटली कि कोविड के चलते ही बाजार में एटलीस्ट इंडियन मार्केट में हम लोग को फिलहाल पैनिक देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अभी इसके पहले का जो वीडियो मैंने यहाँ पे बनाया था वो किससे रिलेटेड था कि मार्केट जो गिर रहा है इसके चलते और कौन से ऐसे स्टॉक्स है जिनके लिए ये बुरी खबर साबित हो सकते हैं एंड वो और गिर सकते हैं। अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन, जितने भी वीडियोस है सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, आप चाहो तो उनको कवर कर सकते हो। वहाँ पे मैंने बताया कि कौन सी कंपनीज में प्रॉब्लम हो सकते हैं अगर ये रीज़न बड़ा हुआ तो। अभी इस वीडियो में हम लोग क्या बात करने वाले हैं कि अगर ये रीज़न ही बड़ा होते चला गया तो कौन से ऐसे स्टॉक्स है जो कि ज़बरदस्त यहाँ पे भाग सकते हैं एंड जो Share Holders है वो खुश यहाँ पे हो सकते हैं। सो आप सभी लोगों को पता है मार्केट ऐसा ही चलता है, किसी के लिए वो अगर गिरावट वाली खराब न्यूज़ रहेगी तो किसी के लिए वो पॉजिटिव न्यूज़ भी साबित हो सकती है। तो डेफिनेटली कोविड जितना फैलते जाएगा, जो कि होना तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए, बट सिखाने के लिए ये सारी चीज़ें करनी पड़ती है, बोलनी पड़ती है। बट अगर ऐसा हुआ तो कौन से ऐसे शेयर्स है जिनको सबसे ज़्यादा फायदा हो सकता है अलॉन्ग विद द लॉजिक, वो मैं आपके सामने यहाँ पे रखने की कोशिश करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले अगर आप आज के दिन का अगर आप इंडेक्स भी चेक करोगे तो सभी के सभी शेयर्स में पिटाई होती हुई देखने को मिली है। सो कौन सा ऐसा सेक्टर है जिसको फायदा हो सकता है जो हरे में देखने को मिल रहा है ना, वही आपके सवाल का जवाब है। पहला आपको देखने को मिलेगा निफ्टी आईटी। तो आईटी तो सेकंड नंबर पे आएगा, बट पहले नंबर पे कौन आएगा? pharma, जो कि सवा दो परसेंट से पूरा इंडेक्स धमाकेदार हम लोग को भागते हुए देखने को मिला। अगर मैं nifty pharma के ऊपर भी अगर क्लिक कर लूँ तो आज के दिन अगर आप देखोगे तो एक स्टॉक को छोड़ के आखिरी में ग्लैंड pharma को छोड़ के जितने भी pharma के स्टॉक्स है सबके सब यहाँ पे आज हम लोग को हरे निशान में देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। सो डेफिनेटली आपका सवाल का जवाब बहुत ही क्लियर कट यहाँ पे सामने आ चुका है कि pharma इंडस्ट्री की अगर हम लोग बात करें वो बहुत अच्छा करेगा। अभी pharma इंडस्ट्री भी देखा गया ना तो बहुत बड़ा सेक्टर है, वास्ट सेक्टर है। तो इसमें सबसे मेन कोविड से रिलेटेड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है, बहुत सारे लोगों के दिमाग में एक ही चीज़ आती है, सर वैक्सीन। नो डाउट आप सही हो, बट बिजनेस के हिसाब से अगर देखा गया ना तो जब कोविड आया था तभी मैंने आप लोगों के लिए एक अलग से वीडियो बना के ये लॉजिक पेश किया था कि वैक्सीन वाली जो कंपनी है ना, उनको टारगेट करने से बेहतर है आप टेस्टिंग वाले कंपनीज को टारगेट करो, क्योंकि एक पर्सन को जो वैक्सीन यहाँ पे लगता है वो एक बार लगेगा, मैक्सिमम दो बार लगेगा, या फिर बूस्टर लेगा तो तीन बार लेगा, अलग-अलग कंपनियां हैं। बट जो टेस्टिंग है ना, एक पर्सन चाहे तो दस बार टेस्टिंग भी करवा सकता है। एंड अगर रेस्ट्रिक्शन आए ना, तो यहाँ पे एयरपोर्ट पे जाते वक्त टेस्टिंग, आते वक्त टेस्टिंग, इधर जाते वक्त टेस्टिंग, ऐसे अलग-अलग टेस्टिंग, मतलब टेस्टिंग वाली कंपनी इसमें मोटा पैसा छापती है। जितना मतलब कोविड के वैक्सीन वाली कंपनियां ना पैसा छापे, उतना टेस्टिंग वाली कंपनियां छापती है। एंड टेस्टिंग में भी दो प्रकार देखने को मिल जाते हैं। एक होता है R T P C R test. क्या होता है R T P C R test, जो कि सबसे ज़्यादा कंफर्मेशन आप लोगों को देता है कि कोविड से रिलेटेड। एंड दूसरा होता है एंटीजेंट। तो एंटीजेंट इतना खास नहीं होता है। एंटीजेंट मतलब सिर्फ वो जो सैंपल्स रहते हैं वो मतलब मुंह के बल के ऊपर, मुंह के बल के ऊपर नहीं, माफ़ कीजिएगा, सिर्फ नाक से ही आप लोगों के वो सैंपल लिए जाते हैं। बट rtpcr में दोनों तरफ से सैंपल लिए जाते हैं एंड ये थोड़ा सा ज़्यादा एक्यूरेट रहता है। तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों, तो कौन सी ऐसी कंपनी है जो कि rtpcr टेस्टिंग करती है। तो अगर आप इस चैनल से पहले से जुड़े हुए हैं तो मैंने आप लोगों को सिखा के रखा हुआ है। एंड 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 मैं ये स्टॉक्स आपको ये बता रहा हूँ, ये कोई रिकमेंडेशन नहीं, वरना कल कुछ लोग तो मतलब शुरू ही हो जाते हैं कि कल जाके बाजार जैसे खुलने दो हम पैसा डाल देंगे करके। सो, पहले सिचुएशन देखना है, अगर सिचुएशन ज़्यादा गंभीर नहीं हुई तो इन स्टॉक्स में प्रॉफिट बुकिंग भी होगी, तो ये पॉइंट भी आपको पता होना चाहिए। तो rtpcr वाली पहली कंपनी कौन सी है? metropolis healthcare. बताने की जरूरत नहीं, आज के दिन ही देखिए सात सवा सात परसेंट भागते हुए देखने को मिला है। अगर आप इसका पाँच साल का डेटा भी चेक करोगे ना, तो कोविड के वक्त इसने आप देख सकते हो ट्वेंटी ट्वेंटी के वक्त बहुत ज़बरदस्त पैसा छापा, उसके बाद ये प्रॉफिट बुकिंग हो रही थी एंड आज के मतलब बहुत ही अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग हुई, बट आज के दिन आप चेक कर सकते हो सात सवा सात परसेंट हम लोग को ये भागते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। रिकमेंडेशन नहीं है, आप चाहो तो इसको स्टडी कर सकते हो, वैसे तो कंपनी इतनी भी बुरी नहीं है। Then doctor Lal path lab, आप सब लोगों को पता है टेस्टिंग से रिलेटेड ही ये कंपनी है, पूरा बिजनेस ही इसी के ऊपर चलता है एंड rtpcr तो है ही इनके पास। तो आज ये साढ़े छः परसेंट भागते हुए देखने को मिला है। ये थोड़ी सी एक डिसेंट कंपनी है, नो डाउट। इसका भी पाँच साल का डेटा चेक करोगे तो वन सेवेंटी फाइव परसेंट की रिटर्न है। कोविड के वक्त इन्होंने जम के कमाई यहाँ पे की थी, आप चेक कर सकते हो, रैली तो ज़बरदस्त है। उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग हो गई एंड फिलहाल स्टॉक यहाँ पे देखने को मिल रहा है। वैसे भी देखा गया तो ये कंपनी कोई बर्बाद होने वाली कंपनी नहीं, अच्छी कंपनी है, बट यस इनको एक बिजनेस करने के लिए रीज़न मिल गया। क्यों? क्योंकि अगर आप हेल्थ मिनिस्टर जी का अगर स्पीच सुनोगे तो उन्होंने बोला था कि कोविड अभी तक खत्म नहीं हुआ है एंड जितने भी हेल्थ केयर से रिलेटेड कंपनीज है उन्होंने प्रिपेयर रहना चाहिए। तो इसलिए ये सारी कंपनीज अभी हम लोग को अच्छी तरीके से यहाँ पे प्रिपेयर होते हुए देखने को मिल रही है। तो डेफिनेटली अगर टेस्टिंग यहाँ पे ज़बरदस्त हायर लेवल पे होना स्टार्ट हो गया तो इन कंपनीज के आने वाले नंबर्स आप लोगों को इंप्रूव होते हुए भी देखने को मिल सकते हैं। इसी उम्मीद के चलते आज के दिन हम लोग को ये बाइंग होते हुए देखने को यहाँ पे मिली है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें थायरोकेयर, यस थायरोकेयर ये जो कंपनी आप चेक कर सकते हो लगभग लगभग पंद्रह परसेंट भागते हुए देखने को मिल रहा है एंड ये R T P C R से रिलेटेड इतनी ज़्यादा खास नहीं है, ये एंटीजन टेस्ट से रिलेटेड ज़्यादा जानी जाती है। तो इसीलिए आप चेक कर सकते हो कि इन कंपनीज में हम लोग को टेस्टिंग वाली कंपनीज में कमाल की तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल रही है। वैक्सीन की अगर हम लोग बात करें, माइट भी आप जो वीडियो सुन रहे हैं मैक्सिमम लोगों का वैक्सीन हो चुका होगा, एटलीस्ट दो डोज तो मिनिमम आप लोगों ने ले ही लिए होंगे, राइट। बूस्टर से रिलेटेड कुछ लोगों का पेंडिंग है, सरकार ने दरख्वास्त किया है कि जिनका पेंडिंग है वो भी कंप्लीट अगर कोर्स कर लेंगे तो अच्छा रहेगा, राइट। सो इसीलिए वैक्सीन की अगर हम लोग बात करें, अभी ऑलरेडी अगर आपके दो डोज हो चुके, थोड़ी ना आप वापस तीसरी चौथी बार लगाने जाओगे, मतलब बूस्टर भी हो गया होगा तो। बट टेस्टिंग की अगर हम लोग बात करें तो डेफिनेटली टेस्टिंग हर कोई कर सकता है। अ-, अगर आप चाहते हो अभी भी करवा सकते हो, अगर आपको कोई शक है क्या कि मुझे सर्दी जुकाम हो रहा है तो, तो इसीलिए टेस्टिंग वाली कंपनीज के दिन यहाँ पे हम लोग को जब, जब तक कि कोविड से रिलेटेड पैनिक रहेगा ये अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। जब भी ये शेयर्स गिरेंगे ना, ये तीन स्टॉक्स मैंने आपको बताया, अगर इनमें कोई बहुत बड़ी गिरावट आएगी तो ज़रूर सरकार के हेल्थ मिनिस्ट्री की ओर से क्या खबर आई है उसके ऊपर फोकस करना। माइट भी ऐसी खबर रहेगी जो कि कोरोना से रिलेटेड डर को कम करने वाली हो सकती है, क्योंकि कोरोना से रिलेटेड डर जितना बढ़ेगा इन कंपनीज को उतना ही फायदा होते हुए देखने को मिल सकता है। देन अगर हम लोग बात करें दोस्तों एपीआई वाली कंपनीज, एंड एपीआई में नंबर वन कौन है? डिवीज लैब। तो डिवीज लैब आप देख सकते हो आज के दिन पाँच परसेंट भाग गया। वैसे भी डिवीज लैब एक कमाल की ये कंपनी है, राइट। सो वैसे भी देखा गया तो आज का एक जो रीज़न मिल गया, इसके चलते तो रॉकेट की तरह ये भागते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। एपीआई का अगर शॉर्टेजेस हो जाता है तो iolcp ये भी कंपनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दे सकती है एंड फोर्टीन परसेंट के आसपास ये कंपनी भागते हुए देखने को मिला है। प्लस इसका जो बिजनेस है सब कुछ वो इंडिया से ही सीमित हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो डेफिनेटली जो कंपनी चाइना से रिलेटेड निर्भर करती है उनको थोड़ा दिक्कत हो सकता है, बट इसका तो पूरा कारोबार ही इंडिया से रिलेटेड है। तो इसलिए iolcp ये कंपनी भी अच्छा कर सकती है। अगेन अगेन मैं वॉर यहाँ पे करना चाहूँगा, क्योंकि मैं देखता हूँ बहुत सारे लोग मैं स्टडी पर्पज़ के लिए भी चीज़ों को कवर करता हूँ, वो ब्लाइंडली जाके निवेश कर लेते हैं। ये कंपनी बहुत छोटी कंपनी है, केवल 2000 करोड़ का मार्केट कैप है। जिस दिन गिरेगा हालत खराब हो सकती है, तो ये पॉइंट पता होना चाहिए। पाँच साल का डेटा देखिए, 400% की रिटर्न्स लगेगा कैसे, बहुत सुंदर लगेगा। बट ये देखिए चार्ट पैटर्न देखिए, भागेगा तो रॉकेट की तरह 2020 में इतने शॉर्ट पीरियड में देखिए कैसे भागा। तो इसलिए बहुत सारे लोगों को वो अच्छा लगा। अभी नीचे आ रहा है तो खराब लग रहा है, वो खराब नहीं है, वो चलता है वैसा ही स्टॉक। अगर आप इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी ओपन करके देखोगे ना तो इसके पहले भी ऐसा ही रहता है, एक तरफा रैली फिर ज़बरदस्त प्रॉफिट बुकिंग, एक तरफा रैली फिर ज़बरदस्त प्रॉफिट बुकिंग। तो ये पॉइंट आपको पता होने चाहिए, इसलिए ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को यहाँ पे एक्सप्लेन करके बता रहा हूँ। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे, नो डाउट हॉस्पिटैलिटी, हॉस्पिटैलिटी मतलब हॉस्पिटल वाले कंपनीज, तो यहाँ पे अपोलो हॉस्पिटल बहुत अच्छा कर सकते हैं। अभी बहुत सारे आपको ऐसे कंपनीज मिल जाएंगे हॉस्पिटल से रिलेटेड, बट अपोलो उसमें नंबर वन है एंड अपोलो वैसे अच्छा भी है। निफ्टी फिफ्टी से रिलेटेड भी इसका अच्छा खासा योगदान रहता है एंड हेल्थ केयर से रिलेटेड भी इनका बिजनेस अच्छा खासा यहाँ पे चल रहा है। तो इन कंपनीज को आप चाहो तो क्या कर सकते हो, स्टडी कर सकते हो। ये मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं, मैं अगेन कह रहा हूँ। फिलहाल ये इवेंट के हिसाब से स्टॉक्स चल रहे हैं। कल अगर जाके सरकार ने बोल दिया कि अरे कोविड जैसी चीज़ें हम लोग पैनिक हो रहे थे, कुछ भी नहीं है, सब कुछ यहाँ पे चंगा चल रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ये सारे स्टॉक्स में उतनी ही ज़बरदस्त प्रॉफिट बुकिंग होगी। तो ये भी पॉइंट आपको पता यहाँ पे होना चाहिए, इसलिए मैं बार बार इन चीज़ों को रिपीट कर रहा हूँ। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आज के दिन भी निफ्टी फिफ्टी का जो एडवांस स्टॉक्स देखने को मिले ट्वेल्व पचास में से, उसमें भी मैक्सिमम गेनर्स कौन है?
पहला है Divi's, then Cipla, then Apollo, then Sun Pharma, Doctor Reddy's, पाँचों के पाँच pharma वाले कंपनीज हैं। एंड अगर मैं व्यू ऑल भी कर लेता हूँ तो आप बाकी के भी परफॉर्मेंस को यहाँ पे देख सकते हो। डॉक्टर रेड्डीज के बाद कौन है, HCL Tech, Tech Mahindra, Nestle, TCS, Infosys. मतलब सेकंड इसमें भी अगर मैक्सिमम स्टॉक्स देखा गया तो आईटी सेक्टर। तो आईटी सेक्टर को क्यों फ़ायदा मिल रहा है? तो देखिए दोस्तों, आईटी सेक्टर में ऑलरेडी बहुत सारे लोगों ने प्रॉफिट बुकिंग हम लोग को होती हुई देखने को मिली थी रिसेशन के डर के चलते। मतलब अगर 100 लोग यहाँ पे थे तो आईटी सेक्टर में ऑलरेडी 60 लोग ने प्रॉफिट बुकिंग पहले ही करके रखी थी, राइट। एंड इसी के चलते वहाँ पे ज़्यादा लोग नहीं थे। बट बाकी सेक्टर में अगर हम लोग बात करें तो बहुत ही अच्छे तरीके से 100 लोग वहाँ पे प्रेजेंट थे। तो किसी ने अभी आज के दिन 40 लोगों ने प्रॉफिट बुक किए, किसी ने 50 में किया, तो इसीलिए आज के दिन बाकी सेक्टर में हम लोग को पैनिक देखने को यहाँ पे मिला है। वैसे तो डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, बट ये सारे पॉइंट्स आपको पता होनी चाहिए। सो जो आप सवाल पूछ रहे थे कि अगर कोरोना ज़्यादा ही यहाँ पे अगर फैलना स्टार्ट कर देता है तो कौन से कंपनी को फ़ायदा होगा, तो ऑलरेडी मैंने लिस्ट आप लोगों के सामने रखी है। अगेन कहना चाहूँगा, वैक्सीन वाली कंपनीज की ओर जाओगे तो इतना कुछ खास नहीं रहेगा, क्योंकि ऑलरेडी मैक्सिमम इंडिया वैक्सीनेशन से रिलेटेड कवर हो चुका है। पर फिर भी कुछ लोग बोलेंगे नहीं सर, फिर भी हमें बता दो कि कौन सी कंपनी है वैक्सीन से रिलेटेड। तो एस्ट्राजेन आप सभी लोगों को यहाँ पे पता ही है, तो इस कंपनी को आप चाहो तो स्टडी कर सकते हैं। आज के दिन आप क्लियर कट देख सकते हैं, तीन परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है। सो आशा करता हूँ दोस्तों लॉजिकली जितने भी चीज़ें थी स्टडी पर्पस के लिए आपको समझाने की कि फिलहाल की सिचुएशन अगर गंभीर होती है तो कौन से स्टॉक्स अच्छा कर सकते हैं, तो वो मैंने आप लोगों के सामने रखे हैं। बहुत ही कॉमन सेंस वाली बात है कि pharma कंपनीज ही अच्छा यहाँ पे कर सकती है। सो सिचुएशन के ऊपर अच्छी तरीके से फोकस रख लेना एंड अकॉर्डिंगली डिसीजन यहाँ पे ले लेना। अगर आप एक ट्रेडर हो, इस न्यूज़ का फायदा उठाकर ट्रेडिंग करना चाहते हो तो स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस भी आप लोगों ने रखना चाहिए, मेंटेन करना चाहिए, क्योंकि अगर एक थोड़ी सी न्यूज़ भी इधर उधर आ गई तो बड़ा प्रॉफिट बुकिंग भी हो सकता है। तो इसीलिए ये भी एक पॉइंट आपको पता होना चाहिए। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट अपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।